Hello viewers, welcome to ETEST YouTube channel. Viewers, जैसा कि आप जानते हैं, हम pms से रिलेटेड जनरल नॉलेज पेपर 2015 डिस्कस कर रहे हैं। इस Video से पहले PMS General Knowledge Paper 2015 का पार्ट ए हम डिस्कस कर चुके हैं, जो हमारे etest चैनल पे मौजूद है, और पार्ट ए का लिंक आपको इस Video की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आज हम pms 2015 का पेपर जनरल नॉलेज डिस्कस करेंगे इस Video में विद डिटेल। Video को कंप्लीट देखिएगा, यकीनन पेपर अटेम्प्ट करते हुए आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। चलते हैं क्वेश्चन की जानिब। क्वेश्चन नंबर 26, इससे पहले के 25 क्वेश्चंस पार्ट ए Video में मौजूद हैं। Father of former US Secretary of State Madeleine Albright was also a member of the UN Commission of India and Pakistan and author of the book Danger in Kashmir. What was his name? Joseph Korbel. Danger in Kashmir जिस राइटर ने लिखी थी उसका नाम जोसेफ कॉर्बल था। डेंजर इन कश्मीर 1954 में पब्लिश की गई। Question number 27, former Prime Minister of Malaysia Mahathir Mohamad was by education. Malaysia के जो साबिक प्राइम मिनिस्टर थे मिनिस्टर महातीर मोहम्मद, ये पेशे के एतबार से एक मेडिकल डॉक्टर फिजिशियन थे। Question number 28, Epistemology is the study of knowledge. Epistemology ये एक इल्म का मजीद इल्म पे तहकीक है, इल्म पे जो रिसर्च की जाती है उसे एपिस्टेमोलॉजी कहा जाता है। रेन डिस्क्रेट्स को फादर ऑफ एपिस्टेमोलॉजी कहा जाता है। इसने 1641 में इस फिलॉसफी को, एपिस्टेमोलॉजी को इंट्रोड्यूस करवाया। Question number 29, who was the leader of the 1958 coup in Iraq? Abdul Karim Qasim. 1958 coup in Iraq को 14th जुलाई रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। Question number 30, Major Shabbir Sharif was awarded Nishan-e-Haider. Which other medal for bravery was he awarded during his career in the army? Major Shabbir Sharif को निशान हैदर से नवाजा गया। इसके अलावा इन्हें सितारा जुर्रत भी दिया गया। वीवर्स, निशान हैदर पाकिस्तान का हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड है।
इस अवार्ड को पहली बार 16 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को दिया गया और इसी तरह सितारा जुर्रत को फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ सत्तावन में दिया गया। वीवर, ये जो शॉर्ट डिटेल में एक्सप्लेनेशन है, ये भी क्वेश्चंस हैं जो मुख्तलिफ पेपर से लिए गए हैं। Question number 31, Which Indian personality served as the President of the UN General Assembly in 1953 to 1954? Vijay Lakshmi Pandit. Vijay Lakshmi Pandit ये एक फीमेल थी। उन्नीस सौ तिरपन में विजय लक्ष्मी पंडित को President of United Nation General Assembly बनाया गया। विजय लक्ष्मी पंडित ये पहली खातून थी जो बतौर सदर President of United Nation General Assembly select हुई। क्वेश्चन नंबर 32 की तरफ जाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल etest सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फौरन सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो आपको मिल सके। Question number 32, in which organ of United Nations all member states of United Nations are represented? General Assembly. United Nations General Assembly United Nations का मेन ऑर्गन है। जितने भी यूनाइटेड नेशंस के ऑर्गन्स हैं, एजेंसीज हैं, उन तकरीबन उन तमाम में जो सिलेक्शन होती है, रिक्रूटमेंट, हायरार्की उनकी, वो तमाम यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के थ्रू सिलेक्ट होती है। यहाँ तक कि International Court of Justice ICJ के जो जजेस हैं, नौ जजेस, वो भी United Nations General Assembly select करती है। Question number 33, Ustad Allah Bakhsh was a famous painter. Question number 34, adviser to the Prime Minister on Foreign Affairs Sartaj Aziz holds a master degree in development economics from Harvard University. Sartaj Aziz ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से डेवलपमेंट इन इकोनॉमिक्स में मास्टर डिग्री हासिल की। सरताज अजीज एक इकोनॉमिस्ट हैं। इन्हें 1959 में इनकी खिदमात की वजह से इन्हें निशान पाकिस्तान दिया गया। Question number 35, during the address to the United Nations General Assembly, Prime Minister Nawaz Sharif proposed a new peace initiative with India starting with implementation of four measures relating to ceasefire along the LOC, non-use of force or threat to use force, demilitarization of Kashmir and withdrawal of forces from Siachen. यहाँ पे कारगिल कंफ्लिक्ट को डिस्कस किया गया है। जब कारगिल का महाज जारी था तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में खिताब करते हुए कहा कि हम पीस को, अमन को कायम रखने के लिए मैं अपनी फ़ौजों को वापस बुलाता हूँ, और नवाज शरीफ ने कारगिल से पाकिस्तान फौज को वापस बुला लिया। Question number 36, UNFCCC was adopted during the Earth Summit at Rio de Janeiro 1992. When did it come in force? March 1994. Question number 37. De Beers is one of the biggest names in diamond industry. Who was the founder of De Beers Consolidated Mining Company? De Beers ये डायमंड इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम है। दी बियर्स इंडस्ट्री जो है इसे, इस कंपनी को जॉन सेसिल, सेसिल रोड्स ने कायम किया। जॉन सेसिल रोड्स ने इस कंपनी को 1888 में कायम किया। इसका हेडक्वार्टर लंदन यूनाइटेड किंगडम में है। Question number 38, who was the first UN High Commissioner of Human Rights? Jose Elias Lasso. UNHCR stands for United Nations High Commissioner of Human Rights. इसे यूएनएचसीआर को जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन के तहत, एक तहरीक के तहत 15 मार्च 2006 को कायम किया। Question number 39, the Treaty of European Union 1992 is also known as Maastricht Treaty. Treaty of European Union को मैस्ट्रिच ट्रीटी भी कहा जाता है। ये ट्रीटी 7 फरवरी 1992 को साइन की गई। इस मुआहदे पर, इस ट्रीटी पर 12 ममालिक ने साइन किए। Question number 40, King Abdul Aziz Ibn Saud named the kingdom of Hijaz and Najd as Saudi Arabia 1932. King Abdul Aziz ने हिजाज और नज्द का नाम तब्दील करके 1932 में इसे सऊदी अरेबिया कर दिया। Question number 41, headquarter of the African Union located in? African Union का हेडक्वार्टर एडिस अबाबा में है। अफ्रीकन यूनियन को 9 जुलाई 2002 में डरबन साउथ अफ्रीका में कायम किया गया। अफ्रीकन यूनियन में 55 ममालिक शामिल हैं। Question number 42, which of the following Indian Nobel Prize winners is associated with economics? Amartya Sen. Amartya Sen को इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज दिया गया।
इनकी कंट्रीब्यूशंस इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा थी, जिस बेस पे इन्हें उन्नीस सौ अठानवे में नोबेल प्राइज से नवाजा गया। Question number 43, the earth takes about dash to complete one rotation around its axis. ज़मीन अपने महवर के गिर्द चक्कर तकरीबन 24 घंटे में पूरा करती है। इसके अलावा ज़मीन सूरज के गिर्द एक चक्कर तकरीबन तीन सौ पैंसठ इशारिया दो छह दिन में पूरा करती है। Question number 44, when a gas turns into liquid the process is called. Gas का लिक्विड में तब्दील होने का अमल कंडेंसेशन कहलाता है। इसके अलावा लिक्विड का सॉलिड में, माया का ठोस में तब्दील होने का अमल सॉलिडिफिकेशन कहलाता है। Question number 45, yeast. Yeast mean खमीर। Yeast used in making of bread is a fungus. Question number 46, the disease diphtheria affects the throat. Diphtheria ऐसी बीमारी है जो गले पर असरअंदाज होती है, ये एक इन्फेक्शियस डिजीज है। Question number 47, when was the first Nobel Prize was awarded? पहला नोबेल प्राइज स्वीडन ने 1901 में फिजिक्स से रिलेटेड एक्टिविटीज के सिलसिला में दिया। पहला नोबेल प्राइज 1901 में स्वीडन की तरफ से दिया गया। Question number 48, the presidency of United Nation Security Council rotates among its members. United Nation Security Council UNSC का जो प्रेसिडेंट है वो हर माह चेंज होता है। हर महीने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का प्रेसिडेंट नया होता है और ये प्रेसिडेंट उन्हीं मेंबर्स में से जो 15 मेंबर्स हैं उन्हीं में से एक मेंबर को president of United Nation Security Council बनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल 15 मेंबर्स पर मुश्तमिल होती है, जिनमें कुछ मेंबर्स परमानेंट और कुछ नॉन परमानेंट होते हैं। इन 15 मेंबर्स में 5 मेंबर्स परमानेंट हैं और 10 मेंबर्स नॉन परमानेंट हैं। जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो वीटो पावर के साथ हैं, वो इसमें परमानेंट बेसिस पे हैं, जबकि 10 मेंबर्स ऐसे हैं जो 2 साल के पीरियड के लिए सिलेक्ट होते हैं। 2 साल के बाद दोबारा फिर नए 10 मेंबर्स यूएनएससी में शामिल हो जाते हैं। व्यूअर्स, आपने देखा होगा कि इस वीडियो में तकरीबन 3 क्वेश्चंस यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड डिस्कस हुए हैं, इसलिए आप यूनाइटेड नेशंस के टॉपिक को अच्छी तरह तैयार कर लें। यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड वीडियो हमारे etest चैनल पे मौजूद है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। Question number 49, UNESCO which deals with education, science and culture has its headquarter in Paris. UNESCO को 16 नवंबर 1945 को लंदन, इंग्लैंड, यूके में कायम किया गया।
Question number 50, Beijing Declaration and Platform for Action 1992 deals with rights and status of women. It was adopted in September 1995. ख़वातीन के लिए आलमी सतह पर जितनी भी कॉन्फ्रेंसेस मीटिंग्स हुई, ये उन मीटिंग्स में चौथी बड़ी कॉन्फ्रेंस थी, मीटिंग थी। वीवर्स, इसके साथ ही हमें इजाज़त दें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। PMS general knowledge paper 2015 part C के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।